नमस्कार कापिटल टीवी उत्ता प्रदेश देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुनाली जोशी यूपी विधान सबाक्षोनाप का प्रचाद जोर पकड़ने लगा है पार्टी के एक दूसरे पर हमले बोलने का करम भी जोर पकड़ने लगा है समाजवादी पार्टी के मुख्या अखिलेश यादव भी यूपे के मुख्यमंतरी सीम योगी अधनाथ पर तीखे चुनावी हमले बोलते रहते हैं कुछ समय पहले सपाध्यक्ष अखिलेश यादव ने सीम योगी पर फोन टापिंग का आरोप लगाया था अब अखिलेश यादव के अनारोपों पर सीम योगी ने अपने ही अंदाज में चुट के लिए है हाले में एक इंटव्यू में जब सीम योगी से पूछा गया कि अखिलेश यादव ने आपकी सरकार पर फोन टापिंग के आरोप लगाए है इस बारे में आपका क्या कहना है इसके जवाब में सीम योगी ने कहा हमें तो 25 करोड जनता के सेवा करते करते फुरसत नहीं मिलती है किसी के फोन टाप कराने के फुरसत हमें कहां से मिलेगी मैं तो हर दिन 16 से 20 घंटे काम करता हूँ ये फुरसत नोगों के लिए है जो दिन के 12 बजे सो कर उठते हैं मैं तो खुद ये बात पूछना चाता हूँ कि 5 साल के कारेकाल में किसी के संपती 200 गुना कैसे हो सकती है जब CM योगी से पूछा गया कि किया आप चुनाप के बाद भी इसी मुख्यमंत्री आवास में रहेंगे इतने बड़े भवन में आपका निजी सामान कितना होगा कहीं पैक करके जाना पड़ा तो घंटे दो घंटे में जा सकेंगे इसका जवाब भी योगी ने अखिलेश को लपेटते हुए दिया उन्होंने कहा कि इस अवास में मेरा कोई निजी समान नहीं है जो पहना है वो मेरा समान है हमें पैकिंग करने की आवशकता ही नहीं होती हमें ना आने की खुशी होती है और ना ही जाने की खुशी होती है जनता ने 2014 में भी बीजेपी को भी अपना आशरवाद दिया था उसके बाद साल 2017 और फिर 2019 में भी आशरवाद दिया मुझे पूरा भुरोसा है कि साल 2022 में यूपी की जनता बीजेपी को अपना आशरवात देगी हमारी जीत को लेकर कोई कन्फूजन ना मुझे है ना बीजेपी को है अखेले शादव की सीएम हाउस में पैकिंग पहले ही हो चुकी है इसलिए उन्हें भी पैकिंग की जरूरत नहीं है बगेर नाम लिए तंच कसने के करम में सीएम योगी ना आगे कहा कि लाल टोपी हमारे ले कोई खत्रा नहीं है लाल टोपी यूपी के लोगों के ले खत्रा है किसी गाउं की महिला या किसी सामान निनागरिक से पूछिए कि लाल टोपी के बारे में क्या सोचते हैं वो आपको अच्छे से बता देंगे हमेश साल लाल टोपी के बारे में कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है कोई भी उसलाल टोपी को इमानदारी और सजन्ता से नहीं देखता तो देखा आपने इस बार सीम योगी ने अखिले श्यादब की चुटकी लेकर गेम पलेट में का काम किया है ऐसे तो हर बार ट्विटर की राजनीती के लिए फेमस अखिले श्यादब ही सीम योगी पर हमलावार रहते हैं लेकिन इस बार खुद सीम योगी ने ही मौका देखते हुए अखिले श्यादब के आरूपो का तगड़ा जवाब दिया है इस रिपोर्ट में मेरे साथ अतना ही बने रहे है कापितल टीवी उत्तर प्रदेश के साथ जैहन